एलो वाइस, I am Sumit and welcome to your series, Unofficially Physics, a revision or crash course series for physics. Today we will be dealing with kinematics and 2D motion. हमने अपिशली लेक्चर में देखा vector का operations, vector का operate कैसे करके, हम kinematics 1D motion में देख चुके हैं, उसको हम 2D motion के लिए और extra बढ़ेंगे, ठीक है? कि first of all, I am sorry, last lecture बहुत लंबा हो गया था, but वो चीजए कनी थी, करना बड़ा, अब से जो भी lecture होगा, वो max to max, 12 to 13 minutes जाएगा, right? Now moving on, भाई what is kinematics, kinematics क्या होता है, study of motion, ठीक है? motion के study को kinematics होते हैं, ठीक है? हम बंडी में देख चोके हैं, अब plane में देखेंगे, सबसे बहले plane के होता है, motion होता है, भाई जब आपने one dimensional पढ़ा था, आपने देखा था, कि जो motion हो रहा है, वो एक ही direction हो, या आगे की साइड हो रहा है, या पीछे की साइड हो रहा है, या ऊपन नीचे हो रहा है, यहां से यहां गया, मतलब यहां से यहां गया, वो एक्स डायरेक्शन में मूव करा हो, या डायरेक्शन में मूव करा है, ठीक है, राइट, ऐसा नहीं है कि वो यहां से यहां सीधा चले गया, सीधा नहीं है, ऐसा नहीं है कि अलगा line मूव करा हो, अलगा curve मूव करा है, मत जाता है टू-डाइमेंशनल मोशन राइट उसी को मोशन है न प्लेन भी बोल देते हैं अब प्रोजेक्टाइग मोशन क्या होता है जब कोई भी पाट्टी रहा है ठीक है ठीक है डेफाइंग करूं उससे अच्छा एक्जाम्बल ही देता हूं छोटे मैं आपने को भी कुछ न फिल् Ul. ऑसफार कθη편 पाट कैसा रहा है और छोट पर जाता है प्र जाता है फिर आंगने पर जाता है ठीक है फिर वहां से नीचे आना चालों आई कोई इस तरह प्मोश선 आ अनुशन और थम्यांद फर प्रोजयक्टाल फार्टिकल Leb Valос दूने तरह सब्सक्हें की पूर्च को आपको संभन में आ गया है इसकी कुछ उसको बोले तो मैंगे सिंपल है अब यह क्या होता है आप धर्ती से फिकते हो यहां जा आरथे आपके आपके जितने टाइम के लिए यह हवा में रहता है जितने टाइम के लिए वो फ्लाइट में रहता है उसको बोलते है टाइम फ्लाइट ठीक है अब आप उबर विखते हो कुछ दूर जाकर नीचे गरता है तो जितने दूर जाकर नीचे गरता है ठीक है एक जारेक्शन में जितना डिस्टेंस रहता उसको बोलते हैं रेंज कितने दूर जाकर नीचे पूरे प्रोजक्टाय बश्ण की अब आपको प्रोजक्टाय प्रोजेक्टाय बश्ण की तर्मोर्टाय। बश्ण को सॉल्व करते हैं बन नी श्रोड़क्टाय बताओ पहले याद करो अगर अक्षिलिठा में घृट्स वह कुण इस टाइक कोईशन से सॉल करते हैं और अगर एक्सेलरेशन कॉंस्टेंट है यह तो सोने पर सुआगा आपको तीन इक क्वेशन बताएं इन दीन इक क्वेशन की मदद से आप सॉल कर लेते हूं तो ओडी मोशन को कैसे सॉल करोगा आप एक कर जाता हूं यह जाता है यही कोईशन में भी अपल्ड़ाई करते हूं पहली बात जब टोड़ी मोशन होता है, तो उसमें टोड़ी मोशन चोड़ो, सबसे एजी टोड़ी मोशन लेखते हैं, प्रोजेक्टाइल मोशन होता है, उसमें एक्सेलरेशन कितना होता है, पहले यह बताओ, जब आप बाल उपर फेकते हो, और वही बाल नीचे आती है, त उस बॉल वा acceleration किता होता, आप तो पहले ये बादाओ, इस direction में कुछ acceleration होता है क्या? नहीं, इस direction में कोई भी acceleration नहीं होता है, ठीक है? acceleration होता है सिर्फ और सेफ नीचे की side, कितना होगा? नीचे की side acceleration होगा, g के वरावर, g क्या होता है? g होता है, 9.81 meter per second square, right? तो जब आप बॉल फेकते हो, और वो बॉल नीचे आती है, उसका acceleration बस नीचे की side होता है, 9.81 meter per second square, ठीक है? ये acceleration constant रहता है, तो ये तो भाई constant acceleration का case होगा, वो सब छोट जाओ, अब ये सब भूल जाओ कि दो direction में motion है, एक direction में acceleration है नहीं, और दूसरी direction में acceleration है, वो constant है, लास्ट लेक्चर में आपने देखा वही वेक्टर बढ़ा, आपने वेक्टर को resolve करना सीखा था, वो resolution यहाँ पर देखो, आपका कितना मज़द करेगा, माली जी initial velocity V है, ठीक है, यह initial velocity V given है, जो मैंने green उससे बनाके रखा, यह velocity V है, ठीक है, इसको resolve करना है along x-o y direction, यह angle भी 5 आपको given है, जो x-axis से बना रहा है, यह अर्थ से बना रहा है, यह हो जागा, v cos phi, यह हो जागा, v sin phi, अब आप देखो, मैंने इस एक velocity component को दो direction में resolve कर constant है, minus g, वो मेरे को मालूमी है, तो बस अब दो अलग अलग direction में जो आपको motion, एक जो motion given था, वो आपने दो direction में separate कर लिया है, दो direction में resolve कर लिया है, अब आप दोनों को separately solve कर दो, एक बार along x direction solve कर दो, यह initial value लेके, एक बार along y direction save solve कर दो, यह initial value लेके, तो जो result आएगा, वो आपको x ओ y direction में separate देखा, भाई मालो आपको बूल दिया, distance find करना है, कितने distance cover कर रहा है, इस position find करना, after time t, तो आप क्या करो, s is equal to ut plus half a t square लगा दो, पहली बार x direction में, u कित्ता होगा, v cos 5, t कित्ता होगा, वो आपको given है, a कित्ता होगा, 0, माली जी कुछ distance आया, 5, ठीक है, तो 5, यह आगया 5, फिर आपको बूल रहा, y direction में, x, तो y direction में, s find करो, u कित्ता होगा, v sin 5, t given होगा, a कित्ता है, minus g, उपर की direction positively है, तो यह negative, तो माली जी होगा है आपको 10, यहाँ पर, तो x यहाँ पर, y यहाँ पर, ठीक है, तो उसका मतलब, वो यहाँ कहीं पहुंच ग बार, तो यही तो आपने motion in a plane solve भी कर दिया, this is how we will solve the motion in a plane, थोड़े और detail में दिखते हैं कैसे करोगा, take component along x in y direction and solve separately, ठीक है, आप projectile तक यह से ले लेते हैं, projectile में along the x direction, a x 0 है, ठीक है, a y minus g है, initial velocity v cos 5 है, यह v sin 5 है, ठीक है, यह आप देखे चोको, यह v cos, sorry, यह आप equations आपको, सारी की सारी मालूं है, अब equations of motion आप लाए कर लो, v cos u plus 80 है, तो v x along x है, जहां सब्सक्रिप्ट में, x x लिखाए, along x है, जहां हो और y लिखाए, वो along y की बाद कर रहो है, तो a x तो 0 है, तो second term तो, जो इस equation में है, इन तीनों equation में, second term 0 हो जाएगा, कर a x 0 होगा, ठीक है, a 0 है, तो यह second term सारी में 0 हो जाने, तो यह तो मैंने लिखती है, along x direction अपलाय करके, second term सब में 0 है, a सब में 0 है, ठीक है, अब along y direction, वस value substitute करनी थी, u y up v sin 5 डालो, a y up minus g डालो, तो along y direction भी आ गया, तो this is how you will solve projectile motion, ठीक है, भाई आपको बोलती है, वालो range find करना है, range क भाई, range आपका हो गया, जो distance कवर कर, displacement कवर कर रहा है, along the x direction, तो range आपकी हो गई, sx, ठीक है, यह हो गई range, time of flight करता होगा, भाई, time of flight होगा, वो time, जिसमें y direction के along displacement 0 है, भाई, वो बापिस से उसी position पर नीचे आ जाए, यह हो जाएगा, time of flight, तो इसको आप 0 substitute कर दो, और फिर जो ti आएगा, इस equation से, वो जाएगा, time of flight, और क्या चीज़ थी, height maximum, height maximum find कैसे करोगा, maximum height कब होगी, दो, या फिर आप तब होगी, जब time of flight आदा होगा, यह property होती है, जितने time में उपर जाता है, उतने time में नीच आता है, या फिर time of flight को आदा करके, आप substitute कर दो, त maximum height, along by direction ही तो होती है, displacement, तो इसमें आप या फिर T by 2 substitute कर दो तो आजाएगा, या फिर, या फिर आप इस equation से find कर सकते हो, भाई जब वो सबसे उपर पहुंच जाता है, तो उसकी velocity along by direction zero हो जाती हो, instantaneous rest पर आता है along by direction, ठीक है, और फिर नीचे आता है, ठीक है, पहले कुछ velocity थ उपर की side थी, फिर नीचे की side थी, मतलब बीच में कहीं तो zero होई है, हाई एच कोई पर zero होती है, ठीक है, तो Vy यहाँ zero रख दो, Uy आपको मालूम ही है, ठीक है, height maximum है, तो आप इस से भी find कर सकते हो, height maximum, ठीक है, Vy zero है, Uy आपको मालूम ही है, ठीक है, तो this is also how you can find maximum height, या पर ये तीन हो formula है, ये तीन हो formula है, फोर्म याद करने से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि आप दो-तीन बाच बाच कोश्चन से और पर अपको बना, आप देखोगा कि भाई, वह स्टिक क्वेश्चन से और मोशन ही को अपलाय करने है, वह अपलाय करते से, ये value हाजाती है, यह तो अगर आपको फॉर्मुला याद रहते हैं तो वेलेंट को और याद नहीं रहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है महलाओ कोई बॉल है यहां से ऊपर प Acting वापिस नीचे आइंए वो बोल रहा है यह इसके आप आप रयं शाज़ित और आणुवरेvida। इस केस में ही जब बएकशन करते हो नहीं हैं प्रिशे याँ तिक है या फिर along the surface और perpendicular to the surface भई बॉल आपने ऐसे फेगी थी आपको अर्थ का surface ऐसा था तो मैंने along the surface और perpendicular to the surface इसको resolve कर रहा था ठीक है तो physics में आप याद रखिए कभी भी mechanics वश्यन है तो हमेशा force हो चाहिए velocity हो जाए acceleration रिजॉल्व हमेशा along the surface और perpendicular to the surface ही करना है ठीक है क्यों कुछ फरक नहीं पड़ता आप कैसे भी resolve कर दो भाई आप तो along xy कर दो या कोई और direction के along भी कर दो resolve कोई फरक नहीं पड़ेगा आंसर भाई आएगा लेकिन चीजे आसान हो जाएंगी ठीक है वो calculation आसान हो जाएगा तो इसमें आप resolve करो सर्फेस क्या है बॉल यहां से भीक के यहां जा रही है तो आप अलॉंग दा सर्फेस पर्पेंडिबल वाटू दे सर्फेस रिसॉल्ट करो ठीक है यह आपकी मैंने यह आपकी मैंने एक्सेज भी बनाकर रखती है ऐसे आप रिजॉलट कर लो है ठीक है अग कैसे रिजॉल्ट करों एक्स जारेक्षन नहीं है वाइडा आंटीक है यह एक्सेलरीशन नहीं है ठीक है यह जो होगा यह गोगा 90-5 यह 5 यह फाइव यहां पर टीक है तो जी कोस फाइब जी साइन पाइब यू कैसा था माल लेज़े यहां यह वाला एक्जाम्पल रॉन इसके लिए है यहां से फ्रोब रहा है नीचे आ रहा है यूँ ऐसा है ठीक है थीटा एंगल ट्रॉक रहा है यहां से यू फिर साइं तुट थेटा देखे दोनों तो मैं mentee में असाना हुआ है क्योंकि क्योंकि दोनों token है ओने ये पर दैक्शन है बस अब आपने जिस तरह आपने इसके पहले वाले एक्साइम्पल में सॉल्फ करा इस एक्समबल में और यह मालूम था उसी तरह आपको इसे ईक्जांपल में इलाइट टाल बाएके में वह अब इसलेक्शन में म сейчас I fell मालूमों डिफरेंस यह यह कि उसक्वेस्षन में a x0 था इसक्वेस्षन में जो एक्स डैश अगर इस डारेक्शन को मोल दूं और इस डारेक्शन को वाड़ाश बोलो डारेक्शन को जिरो नहीं है लेकिन आपको सब्सक्राइब करना है और आपका आंसर आजाएगा जैसे पहले आए तो इसे आपको रटने की जरूद नहीं है ठीक है आप चाहो तो इसके फॉर्मल होते हैं किसी बीस चांडर बूप में देख लोगो मिल जाएंगे रटने की जरूद नहीं है सिंपल प्रोसेश है अप्लाइड एकक्वेशन पहले अपसे पहले कोडिने एक्सेश चूज कर लो ठीक है अलोंग दा एक्सेश और पर्पेंड़कुल दो एक्सेश कंपोनेंट्स को रिजॉल्व कर लो जो भी गिवन है एक्सेलरेशन गिवन है भाई माइनस जी होता है प्र एक बार आप सूल्व कर दोगे उसके बाल अगर आपको पूछा गया sonėं एक उसके बचला आप decentral लिया और भी फाइंड कर लिया, VX आपने फाइंड कर लिया, VY भी फाइंड कर लिया, आपका उल्डा final velocity क्या होगी, UX और UI नहीं होगी, final velocity होगी, इन दोनों का resultant, ठीक है, तो solve करने का भाई तरीका है, resolve करो, separately solve करो, फिर resultant लेलो, ठीक है, this is how you will solve question, और range और height कैसे निकालना, वो हमन है, वो देखी लिए कि भाई, जब displacement 0 कर दो, along the y-axis तो range आजाती है, ठीक है, और क्या, along the y-axis displacement 0 कर दो range आगी, और, sorry, 0 कर दो, और वो time of flight आजाएगा, range क्या होती है, displacement along the x-axis होती है, ठीक है, maximum height कैसा है, time of flight को आप आप आजा कर दो, to maximum height आजाएगा, या, VY को आप 0 से put कर आजा हो, क्योंकि ऊपर जाके वो रेश्ट प्या जाती है, ठीक है, ये छोटी-छोटी-छोटी-ट्रिक्स की, जो मैंने आपको पर दिसकस करी ली थी, तो this is how you will solve projectile motion, और in flying motion का case गे हमने डिसकस करी लिया, अब आप practice करोगे, एक आज question देखोगे, तो आपको समन्द में आजाएगा कि कैसे आपको projectile motion या motion in a plane से deal करना है, तो go and practice, I hope, I hope आप लोगो को ये पसंद आ रहा है, मैं इसमें कुछ बहुत ज़्यादा questions नहीं ले पा रहा हूं, या बहुत ज़्यादा derivations नहीं ले पा रहा हूं, because this is intended for quick revision, कि भाई आपका 12.5 में सब कुछ revise हो जाए, question series हम चालू करेंगे, लेकिन बाद में after ये series में finish कर लो, thank you, that's it for today.